ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्योब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है तुला राशी वालू अब भग्वान शिव की किरपा से महादेव क्या शिर्वास से 13 मई से 27 मई इन 15 दिनों में दुनिया होगी आपकी मुठी में जा दोस्तों बहुत कुछ होगा इन 15 दिनों में 13 मई से 27 मई इन 15 दिनों में बहुत कुछ होने वाला है वह सब कुछ होने वाला है जो आप चाहते थे कि आपके जीवन में आपको मिले तो कैसा समय रहेगा वही इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे शिव योग शर्वाद शिद्य योग जैसे शुव योग बनेंगे इन 15 दिनों में जिससे की यूँ कहें कि दुनिया आपके मुठी में होगी बहुत बड़ा परिवर्तल बहुत बड़ा बदलाव आपको देखने को मिलेगा इन 15 दिनों के अंतरान में कैसा समय रहेगा विस्तारपूर वही बताएंगे आपकी लव लाइफ करियर बिजनेस वैपार आपका स्वास्त शंपूर जान करी दिनी आर्टिक किस्तिती नौक ये किस प्रकार रहेगा 13 मही से 27 मही इन 15 दिनों का समय आपकी लाशिवालों के लिए शुरू करेंगे वर्तमान में की गई मेहनत का पूरा फल अब आपको मिलेगा साथ ही आप अपने अंदर अदबुद आत्म विश्वास और आत्म बल महसूस करेंगे शांती की चाहा में किसी धर्मिक इस्थल में भी समय जल्द ही व्यतीत होगा मन में चल रही किसी दुविदा का भी शमाधान मिलेगा संतान दुवारा कोई सुब समाचार मिलने से घर में प्रसनता का माहूल रहेगा धन प्राप्ति की दिशा में किये गए आपके सारे प्लान सफल ताहंसिल कर अब आप बहतरीन तरीके से अपने कामकाजों को अंजाम देने में भी सफल रहेंगे अपनी चुपी पिरतिभाओं को समझें और उनको सही दिसा में लगाएं भाईयों के साथ किसी महत्पपूर्ण मुद्दे पर शकारत्मक विचार विमर्स भी होगा जल्द ही आपके आपकी इस्तिती बन रही है इसलिए आप अपने आने वाले समय का सद्योप्योग करें लंबे समय से चले आ रहें किसी तनाव और चिंता से अब आपको राहत मिलेगी धर्मिक इस्थान में जाने का भी जल्द ही प्रोग्राम बनेगा दोस्तों आपके लिए यह समय बहुत लाबकारी हैं अपने उद्रसों पर आप ध्यान केंद्रित रखें दोड धूप की अधिकता रहेगी परंतु कारों की सफलता आपकी ठकान को भी दूर कर देगी अनुबबी लोगों के साथ समय व्यतित करने से कुछ बहतर आपको सीखने को भी मिलेगा अगर कोई सरकारी क काम रुका हुआ है तो उसे पूरा करने के लिए योजनाई भी मनेंगी सबी प्रकार के रिस्तों में सुधार आएगा और चारों तरफ से आपको खुसियां महसूस होंगी घर के रख रखाव तता साज सज्जा संबंदित कारों में भी समय व्यतित होगा साथ ही साथ किसी भी व्यक्ती के साथ बात चीत करते समय आप सावधानी बरते कोई नकार अतमक बात आपसी संबंदों को खराब कर सकती है आलस की वजए से काम को कुछ टानले की भी प्रबरती रहेगी विध्यारती वर्ग अपनी पढ़ाई के प्रती ज़्यादा एकागर चित रहें कभी कभी आत्म विश्वास में कमी तथा आलस की वजए से बनते कामों में भी रुकावट आ सकती है अपनी नकार अतमक कमियों को दूर करके आप बहतरीन रिजल्ट प्राप कर सकते हैं दोस्तों के साथ ज़्यादा गुमने फिरने में भी समय व्यर्थ आप ना जो करें दोस्तों साति सात कोई एप्रिय समाचार मिलने से मन व्यतित रहेगा किसी भी महत पपूर्ण वस्तू के चोरी होने या फिर गुम हो जाने का भी भे हैं कैई बार किसी मुद्दे पर जादा सोच विचार करने की वजए से कोई महत पपूर्ण उपलबदी भी आप आपके हाथ से निकल सकती हैं थोड़ा सावधान रहें शेयर शट्टा आदी में किसी प्रकार का आप निवेश ना करें तथा साति सात किसी अंजान व्यक्ति से वाद विवाद में भी आप ना पड़ें घर में महबानों के आगमन से कुछ महत्वपूर्ण काम भी रुख स रखते हैं इसलिए अपने कामकाज के प्रती सजग रहें साति सात पुराने जगडे दो बारा उबर सकते हैं पढ़ाई कर रहें बच्चों में आलस रहेगा खास कर पैसों के मामलों में किसी पर भी आप अधिक भरोसा ना करें कोट केस सम्मंदित मामलों में चड़चाएं भी हो सकती हैं जिसमें आपको सफलतैंवी प्राप्त होंगी कभी कभी आपकी सक करने की प्रवर्ती आपके लिए परिशानी का कारण बन जाती है इसलिए अपनी सोच को शकारतमक बना कर रखें आपके लिए हितकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके प्रेम जीवन की तो परिवारिक सदस्यों के साथ मनोरंजन तता सौपिंग में समय व्यतीत करने से आपसी संबंदों में और अधिक मधुर्त आएगी कामकाज के साथ साथ परिवार के सभी सदस्यों के ध्यान रखना भी आपका दायत्व है किसी गलत फैमी की वज़े से घर में किसी सदस्यों के साथ मदबेत हो सकते हैं पती पत्नी में आपसे समंजस का भाव विद्धमान रहेगा परिवारिक व्यवस्ता को बनाए रखने के लिए अपने क्रोध पर नियंतर रखना भी आपके लिए अतियावशक है रिष्टेदारों से संबंदित कोई सुब सूचना मिलने से घर में उतसब भारा माहुल रहेगा प्रेम संबंदों में भी और नजिदी की आएंगी पती पत्नी से संबंद मधुर रहेंगे प्रेम संबंदों में अपने साथी के प्रती इमांदार रहें वेवारिक संबंद मधुर रहेंगे परंतु मित्रों से अधिक मेल जोल रखना आपसी संबंदों में परेशानिया उत्पन कर सकता है दोस्तों बात कर लेते हैं आपके व्यवसाइक केरियर की तो व्यवसाइक दरश्टी कोण से समय पूरता आपके पक्ष में हैं आप किसी भी तरीके से अपने काम को निकलवाने में शक्षम रहेंगे नोकरी पेसा लोगों को भी अपना काम कुसलता से पूरा करने पर सीनियर आफिसरों से शकारात्मक परणाम हासिल होंगे शैयोगियों और करमचारियों के साथ संबंद मधुर बना कर रखें जिस कारे को आप शहज और सरल समझ रहे थे वे बहुती मुस्किल भरा होगा इसलिए अपने कारे के प्रती पूरी तरह से एकागर्चित रहने की आपको आवश रकता है नोकरी पेसा व्यक्ति अपनी फाइल वे दस्तावेज बहुती अधिक समाल कर रखें कारे छेतर में शांती प्रियत तरीके से काम संपन होते जाएंगे तथा अपनी जिम्मेदार योगा भी निर्वाहन आप बखू भी करेंगे नोकरी पेसा व्यक्ति अतिरिक्त आयप प्राप्त करने के लिए भी किसी प्रकार का प्रियास ना करें क्योंकि किसी प्रकार की मान हानी के भी योग बन रहे हैं कुछ नए व्यवेसाइक अनुबंद आपको प्राप्त होंग और अधिक बहतर करना अति आवशक है प्रॉपर्टी संबंदित कारों में सफलता मिलेगी तथा वैपार को आगे बढ़ाने के लिए भी कुछ महत्पपूर्ण योजनाय बनेंगी और सफल भी होंगी नौकरी में अपने लक्से को प्राप्त कर लेने से आपको राहत भी मिले कार्य चेत्र में धन टापती के लिए किये गए नए अनुबंद विक्सित होंगे तथा नए योजनाय बनेंगी रुके हुए सभी कार्ये भी आपके निवटेंगे कोई नया काम शुरू करने से पहले अपने घर के अनुबबबी व्यक्तियों की सला अवश्य लें आपके ये लाबकारी रहेगा दोस्तों बात करें आपके स्वास्त की तो स्वास्त के दरश्टी कौन से कफ और खासी की वज़े से गले में और चाती में सूजन महसूस होगी लापरवाही बिल्कुल भी आप ना करें और उचित इलाज लें साती सात अत्यादिक काम की वज़े से धकान वे कमजोरी महसूस होगी शमय समय पर आराम भी लेना आपके लिए आवश्यक हैं साती सात अपने खानपान बर भी आप विसेश रूप से ध्यान दें तला हुआ भोजन आप ना करें परेज करें सुपाच्य भोजन करें जो होती अच्छा रहेगा साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें